डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे exercise 2.4 NCERT math class ninth. इसमें बेटे हमें क्या करना है, Polynomials में फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं और देखना है कि को-, अ, जो गिवन, अ, हमारे पॉलिनोमियल है वो इनके फैक्टर्स हैं या नहीं। ठीक है, तो हम जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले x प्लस वन है, तो यहाँ पर हमारा जो फैक्टर है हमें चेक करना है कि ये जो x प्लस वन है वो इन सब का फैक्टर है या नहीं है। ठीक है, तो उसके लिए बेटा हमें क्या करना है, सबसे पहले जिसको हमें चेक करना है तो इसको हम जीरो के इक्वल रखेंगे, x plus one is equal to zero. तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आएगी माइनस वन। तो हमें जो है ये value first second third fourth में पुट करके देखनी है, जिसका answer is equal to zero आएगा तो उसमें तो हम आंसर देंगे yes it is a factor, और जिसमें आंसर जीरो के इक्वल नहीं आएगा तो वो फैक्टर नहीं होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट, अ, क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं बेटा। तो इसमें है x cube plus x square plus x plus one. तो x की वैल्यू माइनस वन रखनी है, तो यहाँ लिख minus one cube plus minus one square plus minus one plus one. अब पावर ओड होगी माइनस की तो बेटा माइनस नहीं हटेगा, माइनस एज इट इज रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर माइनस, अ, रेज टू पावर थ्री है तो माइनस रहेगा और वन की पावर ओ जितनी मर्जी आप करो वन ही रहेगा, प्लस माइनस की पावर जो है इवन आ गई तो माइनस खत्म हो जाएगा तो plus one plus minus minus, bracket जब ओपन होती है तो अलग अलग साइन हो तो माइनस आता है वन प्लस वन। अब देखो माइनस वन प्लस वन ये कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन ये भी cancel out is equal to zero. तो फर्स्ट वाले में आप लिखेंगे x plus one is a factor, factor of this statement. ठीक है, नेक्स्ट करते हैं सेकेंड पार्ट। सेकेंड वाले में भी इसी तरह से आपने रखना है बेटे इसको स्टेटमेंट के अंदर। तो आप कैसे लिखेंगे सेकेंड पार्ट के लिए, स्टेटमेंट है x raised to power four plus x cube plus x square plus x plus one. ठीक है, तो ये आपकी स्टेटमेंट है। तो इसमें आप देखें यहाँ पर हम रखेंगे same value minus one power four plus minus one cube plus minus one square plus minus one plus one. तो यहाँ पर पावर इवन है तो ये प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पर पावर ओड है तो माइनस वन आएगा, plus minus minus one plus यहाँ पर बेटा जो है स्क्वायर, फिर से पावर इवन है तो आप यहाँ पे वन लिखेंगे, यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और प्लस वन, तो यहाँ पे प्लस वन, यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ माइनस वन और यहाँ पे वन। अब देखो <clears throat> plus one minus one plus one minus one, यहाँ से बच गया वन, तो this is not equal to zero, तो इसका ये फैक्टर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट, uh, सम ट्राई करते हैं, थर्ड क्वेश्चन।
सेम वे में आपको बेटे ये करना है सॉल्व। थर्ड क्वेश्चन करते हैं। थर्ड वाले में सेम है x raise to power four, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे x raise to power four plus three x cube plus three x square plus x plus one. तो यहाँ पर आप देखें minus one raise to power four plus three into minus one raise to power three plus three into minus one raise to power two plus minus one plus x, ठीक, वन सॉरी, ठीक है, यहाँ पर पावर इवन है तो माइनस आप खत्म कर देंगे प्लस वन, यहाँ पर ऑड पावर है तो माइनस रहेगा, तो माइनस वन की थ्री से माइनस थ्री हो जाएगा। यहाँ पर देखो माइनस पावर इवन है तो माइनस फिनिश हो जाएगा यहाँ से, तो थ्री वन ज़ा थ्री प्लस का आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, और प्लस वन। तो आप देखें minus one plus one cancel, plus three minus three ये भी कैंसिल, तो बचा one is not equal to zero. तो ये इसमें भी एक्स प्लस वन जो है इसका फैक्टर नहीं है। लास्ट पार्ट ट्राई करते हैं अब हम। फोर्थ वाला पार्ट जो है हमारा, फोर्थ पार्ट में सेम वे में हम रख के देखेंगे माइनस वन, तो इसमें आप देखें x cube, x cube minus x square minus bracket two plus root two into x plus root two. इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं बेटे पहले, तो x cube minus x square, अब माइनस है यहाँ पे बेटे, तो माइनस है और एक्स है, इसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस टू एक्स, माइनस फिर से अंदर जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा बेटा माइनस रूट टू एक्स और साथ में है प्लस रूट टू। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं हमारी जो करनी है हमें, minus one cube minus minus one square minus, sorry यहाँ पर आएगा two x, two into minus one root two x है साथ में तो minus one plus root two. यहाँ पर देखें पावर ओड है तो माइनस वन रहेगा, यहाँ पर पावर इवन है तो ये अंदर वाला माइनस तो खत्म हो गया, लेकिन बाहर माइनस है इसलिए माइनस वन आएगा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना है, ये माइनस खत्म हो जाएगा, स्क्वायर है तो माइनस वन आ जाएगा। अब minus minus plus two one ज़ा टू, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस और रूट टू आ जाएगा, है ना, प्लस फिर यहाँ से रूट टू आ जाएगा, माइनस वन माइनस वन ये हो जाएगा minus two plus two plus root two root two हो जाएगा टू रूट टू, यहाँ पे ये कैंसिल, तो this is not equal to zero, so it is not the factor of this statement. तो इस तरह से बेटा आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होगा। नेक्स्ट करते हैं सेकंड की स्टेटमेंट देखते हैं स्टूडेंट्स। इसमें हमें use factor theorem, use factor theorem to determine whether g of x is a factor of p of x in each of the following case. तो हमें चेक करना है कि जो जी ऑफ एक्स गिवन है क्या वो पी ऑफ एक्स का फैक्टर है। तो फर्स्ट वाला ही लॉजिक यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे हम। पहले हम जी ऑफ एक्स को ज़ीरो के इक्वल रखेंगे। तो that is solution क्या रहेगा हमारा, सॉल्यूशन रहेगा x plus one is equal to zero. तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन। इसको हम put this value in p of x, तो p of x में इसको पुट करते हैं। That means हमें फाइंड आउट करना है p of minus one. तो p of minus one क्या बनेगा, तो यहाँ से आप देखें टू एक्स क्यूब है तो यहाँ लिखेंगे हम minus one cube plus minus one square minus two into minus one minus one, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको सॉल्व करते हैं टू, फिर से माइनस की पावर ओड है बेटे तो माइनस रहेगा ना, माइनस वन, यहाँ पे प्लस ब्रैकेट में देखो माइनस वन स्क्वायर है तो ये हो जाएगा प्लस वन, यहाँ पे minus minus plus two minus one, यहाँ पे बेटे कितना होगा minus two plus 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 रहेगा वन, और यहाँ पे प्लस टू और minus one, minus two plus two cancel, plus one minus one cancel is equal to zero. तो आंसर देंगे हम फर्स्ट वाले का आंसर आएगा बेटा yes, yes g of x is a factor of p of x. Next करते हैं सेकंड, इसको मैं रब कर देता हूँ। सेकंड वाली स्टेटमेंट में भी सेम हमें फाइंड आउट करना है, तो इसको भी फर्स्ट हमारा डन हो चुका है। सेकंड देखते हैं बेटे, सेकंड में पहले हम लेंगे जी ऑफ एक्स को जीरो के equal, g of x is equal to zero, तो यहाँ से आएगा x plus two is equal to zero, तो x की वैल्यू माइनस टू, ठीक है, x की वैल्यू माइनस टू आ गई। अब इसको हम p of x में रखेंगे तो हमें फाइंड आउट करना है p of, p of minus two, तो कितना रहेगा देखो x cube है तो माइनस टू क्यूब कर देंगे plus three into minus two square plus three into, ये थोड़ा इस तरफ लिख लेते हैं हम, p of minus two, तो ये आ जाएगा minus two cube plus three into minus two square plus three into minus two plus one, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस टू स्क्वायर है तो ये आ जाएगा फोर, यहाँ पे सॉरी क्यूब है, यहाँ पर क्यूब है बेटे, ये पावर थ्री है ना तो पावर थ्री लेनी है, तो टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, और माइनस की पावर ओड तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट। फिर यहाँ पर आप देखें माइनस की पावर इवन तो माइनस तो खत्म हो गया, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, यहाँ पर minus plus minus three to ज़ा सिक्स प्लस वन। अब देखो प्लस वाले नंबर कौन कौन से हैं, ट्वेल्व और वन है ना, और माइनस वाले माइनस एट माइनस सिक्स, ये कितना हो जाएगा एट सिक्स माइनस फोर्टीन, ठीक है, और ये हो जाएगा प्लस थर्टीन। अब ये तो बचेगा minus one, that is not equal to zero, तो सेकंड वाले का आंसर आएगा कि ये इसका फैक्टर नहीं है, ठीक है, तो सेकंड वाले में आंसर हमें देना है नो। अब हम करते हैं थर्ड पार्ट हमारा।
थर्ड वाले में बेटा देखें, थर्ड वाला जो पार्ट है इसमें पहले आपको जी ऑफ एक्स को जीरो के इक्वल रखना है, तो g of x is equal to zero, तो क्या आएगा x minus three is equal to zero, x की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से थ्री। अब आपको इस वैल्यू को इसमें पी ऑफ थ्री आपको फाइंड आउट करना है, P of three, P of three जब आप निकालेंगे एक्स क्यूब है तो हम यहाँ लिखेंगे थ्री क्यूब, फिर minus four, minus four into x square है तो दैट इज थ्री स्क्वायर, फिर प्लस एक्स है तो प्लस थ्री प्लस सिक्स। अब यहाँ से थ्री क्यूब, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पर हम जो है क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन लिखेंगे यहाँ पे। और इसके बाद बेटे यहाँ पर माइनस थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स यहाँ पे हो जाएगा, ये दोनों मिलके हो जाएंगे प्लस के नाइन। अब देखो प्लस वाला ये भी प्लस वाली, ट्वेंटी सेवन भी प्लस का है, तो ट्वेंटी सेवन और नाइन ये थर्टी सिक्स होता है, माइनस थर्टी सिक्स ये आ जाएगा जीरो, तो इसका आंसर आएगा बेटा yes it is a factor. ठीक है, इस वे में आपका थर्ड क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं बेटे, यहाँ पर find the value of k, हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इफ एक्स माइनस वन, ये जो है x minus one is a factor of P of x in each of the following cases. ये चार पार्ट्स आपके पास गिवन है, तो आपको क्या बता रखा है कि इसका फैक्टर अगर x माइनस वन है तो इसमें जो k है इसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करके दिखानी है। तो बेटा इसमें क्या होगा, सबसे पहले तो आपने ये जो हमारा x माइनस वन दे रखा है, हम क्या करेंगे सॉल्यूशन में x माइनस वन को जीरो के इक्वल लेंगे और यहाँ से x की वैल्यू आ गई आपकी वन। अब इस वैल्यू का हर एक पार्ट में हम यूज करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं पहले। फर्स्ट पार्ट में देखें बेटे x square, x square plus x plus k, तो अगर ये फैक्टर है तो इसकी वैल्यू वन पे जीरो ही आएगी। तो आप निकालेंगे बेटे पी ऑफ वन, ठीक है, हर एक केस में पी ऑफ वन, तो ये आपका जीरो ही आना चाहिए, पी ऑफ वन जीरो। तो यहां पर हम लेंगे x की वैल्यू वन, तो one square plus one plus k is equal to zero. One की पावर कितनी भी करो आप वन ही रहेगा, one plus one plus k is equal to zero, तो ये आ जाएगा two plus k is equal to zero, k is equal to minus two. तो फर्स्ट वाले पार्ट में आपका के आएगा माइनस टू। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं सेकंड। फर्स्ट हमारा डन हो चुका है, नेक्स्ट करते हैं सेकंड। पी ऑफ एक्स को फिर से आपने क्या लेना है, पी ऑफ एक्स को P of one, sorry P of one, मतलब जब हम वन वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा जीरो के इक्वल। तो पी ऑफ वन निकालते हैं यहाँ से, two into one square, two into one square plus K into one plus root two is equal to zero, ठीक है, इस वे में। अब यहाँ से वन का स्क्वायर वन ही होता है तो टू वन ज़ा टू प्लस के वन ज़ा k plus root two is equal to zero. अब ये के के साथ दोनों अलग अलग स्टेटमेंट है, रूट वाली स्टेटमेंट है, तो दोनों का आप इधर शिफ्ट करेंगे तो ये आ जाएगा k is equal to minus two minus root two. इसको इतना लिख लो या फिर ऐसे भी आप कॉमन निकाल के भी लिख सकते हो, तो ये दोनों ही आंसर आपके करेक्ट हैं, ठीक है, इस वे में होगा। नेक्स्ट करते हैं थर्ड। थर्ड पार्ट में भी आपको क्या करना है बेटे, P of one, P of one is equal to आपको लेना है जीरो। यहाँ से के एक्स स्क्वायर है तो बेटा हम यहाँ पे लेंगे के इंटू वन स्क्वायर, फिर minus two minus root two minus root two into one plus one is equal to zero. अब यहाँ से क्या होगा, k into one square k ही आएगा, माइनस रूट टू को वन से करेंगे रूट टू आ जाएगा, plus one is equal to zero. अब हमें इनको शिफ्ट करना है राइट में, तो आपका आंसर क्या बनेगा बेटा, आंसर बनेगा root two minus one, minus one plus root two भी आप लिख सकते हैं, तो ये बेटा आपका थर्ड का आंसर बनेगा। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ वाले पार्ट में आप देखें पी ऑफ वन, फिर से हम जीरो लेंगे, P of one is equal to zero, तो यहाँ से k into one square minus three into one plus k is equal to zero. अब k into one square k आ जाएगा, फिर से ये हो जाएगा बट, अ, यहाँ पर माइनस थ्री और यहाँ पे भी प्लस के है is equal to zero, k plus k हो जाएगा यहाँ से two k minus three is equal to zero. अब माइनस थ्री को पहले हम शिफ्ट करेंगे राइट में, तो यहाँ से आएगा two k is equal to three और के की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू, ठीक है। तो इस वे में बेटे हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो के की वैल्यू आ गई आपकी three by two. Next fourth की स्टेटमेंट देखते हैं स्टूडेंट, फैक्टराइज।
सम करते हैं।
इसमें आपको फैक्टराइज करना है। अब बेटे फैक्टराइज करने का मेथड क्या यूज होगा, यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है, स्क्वायर वाली इक्वेशन है। क्यूब वाली हो तो पहले हल-, अलग से हमें एक फैक्टर नि-, अ, निकालना पड़ेगा, फिर हम इसको सॉल्व कर पाएंगे। क्वाड्रेटिक में हम डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं बेटा, आपको सेंटर वाली स्टेटमेंट नोट डाउन करनी है क्या है, और एक इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, मतलब लास्ट की फर्स्ट के साथ, तो ट्वेल्व वन जा कितना हो गया ट्वेल्व, ये हमने नोट डाउन कर लिया। अब ट्वेल्व के ऐसे दो फैक्टर आपको लेने हैं जिनका सम या माइनस, जिनका प्लस या माइनस जो है वो सेवन बनता हो किसी भी तरीके से, और मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व बनता हो प्लस का ट्वेल्व। तो ऐसे कौन कौन से नंबर होंगे, फोर और थ्री। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है और फोर और फ-, थ्री को प्लस करेंगे तो सेवन आएगा। लेकिन यहाँ नोट क्या करना है बेटे आपने कि माइनस सेवन आना चाहिए, यहाँ पे माइनस सेवन है ना, तो दोनों को ऐड करने पे माइनस सेवन आए तो ऐसा कब पॉसिबल होगा, जब दोनों ही फैक्टर आप माइनस के लेंगे तब ये पॉसिबल होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको तोड़ेंगे कैसे, बीच वाले को ब्रेक करके लिखना आपने ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को एज इट इज, यहाँ पर minus four x minus three x, last वाले को as it is plus one.
अब फर्स्ट टू में से कॉमन निकालना है आपको, जो भी आपका कॉमन आएगा। यहाँ से देखिए फोर की टेबल कॉमन है और एक एक्स आपका कॉमन आएगा फोर एक्स। यहाँ से फोर की टेबल में कितने पे आता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और एक्स एक बाहर जा चुका है तो एक यहाँ पर माइनस फोर एक्स बाहर जा चुका है पूरा का पूरा, तो वन बच जाएगा। अब यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं है तो आपने जो यहाँ साइन है वो लिखना है, और अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन। तो यहाँ से जब एक बात आपने याद रखनी है, वन कॉमन आया तो स्टेटमेंट्स एज इट इज रहेंगी, लेकिन माइनस कॉमन आए तो साइन चेंज होता है, ठीक है। ये फर्क आपको याद रखना है। ये अगर स्टेप आप गलत करेंगे तो गलत हो जाएगा। माइनस अगर कॉमन है बाहर तो अंदर वाला साइन चेंज होता है, तो ये बनेगा थ्री एक्स माइनस वन। अब दोनों ब्रैकेट अगर सेम आ रही है तो यहाँ तक हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। अब हम दोनों में से ब्रैकेट को कॉमन निकाल देंगे, three x minus one, second bracket में आप क्या लिखेंगे, फर्स्ट वर्ड यहाँ से और सेकंड यहाँ से माइनस वन। तो ये आएंगे बेटे आपके फैक्टर्स। क्या आ गए factors, three x minus one और four x minus one. Next देखते हैं, यहां पर फिर से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, थ्री टू जो सिक्स, तो मतलब सिक्स के ऐसे दो फैक्टर लेने हैं आपने जिनका सम सेवन बनता हो या सबट्रैक्ट सेवन बनता हो, तो सिक्स और वन आप ले सकते हैं, सिक्स और वन, सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स प्लस वन सेवन। अब प्लस का सेवन चाहिए तो दोनों फैक्टर हम प्लस के लेंगे, तो ब्रेक करते हैं इसको, two x square plus six x plus one x plus three. First two में से कॉमन निकालते हैं, यहाँ से कॉमन आएगा टू और एक एक्स कॉमन आ जाएगा आपका, तो यहाँ से टू चला गया, एक्स चला गया, तो एक एक्स बचेगा, प्लस टू थ्री ज़ा सिक्स, तो थ्री बच जाएगा, ठीक है। इस वे में यहाँ से फिर से कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन कॉमन है, प्लस वन, इस बार प्लस का वन है तो sign as it is x plus three. अब दोनों ब्रैकेट में से ब्रैकेट को कॉमन निकालेंगे, एक्स प्लस थ्री, यहाँ से बचेगा टू एक्स, यहाँ से बचेगा प्लस वन, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट में देखें, इसको सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो इसके फैक्टर लेनी है आपको, प्लस या माइनस करने से फाइव बने। तो बेटे वैसे तो होता है सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, लेकिन सिक्स को सिक्स में प्लस करने से भी फाइव नहीं बनता, सिक्स में से सिक्स को माइनस करने से भी फाइव नहीं बनता। तो हम लेंगे फैक्टर नाइन और फोर, क्योंकि नाइन फोर जा कितना होता है थर्टी सिक्स, और नाइन में से अगर फोर को माइनस करते हैं तो फाइव भी आता है। तो हम यहाँ पे लेंगे six x square plus nine x, क्योंकि प्लस का फाइव बचाना है तो बड़ा हम प्लस का लेंगे, nine x minus four x minus six, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं, फर्स्ट टू में से कॉमन थ्री और एक्स, तो यहाँ से बचेगा थ्री टू जा सिक्स और यहाँ से एक्स प्लस थ्री थ्री जा नाइन, उसके बाद यहाँ से माइनस और टू की टेबल भी कॉमन है तो हम टू को कॉमन निकालते हैं, टू टू जा four, two x minus two three जा सिक्स थ्री। अब ये ब्रैकेट सॉरी माइनस बाहर कॉमन है तो प्लस आएगा, तो यहाँ से आ जाएगा टू एक्स प्लस थ्री और यहाँ से थ्री एक्स और यहाँ से माइनस टू, तो ये आपके फैक्टर्स फाइनल फैक्टर्स आ जाएंगे। नेक्स्ट इसको करते हैं सॉल्व, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर लिख लेता हूँ। स्टेटमेंट क्या थी हमारी, फोर्थ के लिए थ्री एक्स स्क्वायर, बोलना बेटे स्टेटमेंट क्या थी आगे फोर्थ वाले की, फोर्थ पार्ट की,
Three x square minus x minus four.
three x square minus x minus four. तो इसको करते हैं बेटे, देखो इसमें है three x square minus, last में है माइनस फोर, इसकी इसके साथ आपको मल्टीप्लाई कर देनी है। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, अब ट्वेल्व के फैक्टर चाहिए, बीच में माइनस वन बचना चाहिए, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन, माइनस वन कब बचेगा, फोर और थ्री हम ले लेंगे, यहाँ पे भी फोर और थ्री, फोर में से थ्री माइनस करेंगे तो वन बचेगा और ट्वेल्व मल्टीप्लाई करके, लेकिन माइनस का वन बचाना है तो बड़े को माइनस लेंगे, छोटे को प्लस। तो यहाँ पे बनेगा three x square minus four x plus three x minus four, ठीक है। तो इन दोनों में से कुछ नंबर्स में तो कुछ कॉमन नहीं आएगा, एक्स कॉमन आ जाएगा, तो आप लेंगे एक्स, यहाँ से थ्री एक्स माइनस फोर, यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं है तो प्लस वन, तो थ्री एक्स माइनस फोर। तो अब थ्री एक्स माइनस फोर को आप कॉमन लेंगे तो यहाँ से बचेगा एक्स प्लस वन। तो इस तरह से बेटे हमारी जो है फोर्थ पार्ट की फैक्टराइजेशन कंप्लीट होगी, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट करते हैं बेटे, इसमें भी फैक्टराइज हमें करना है, लेकिन यहाँ डिफरेंस कहाँ आएगा बेटे कि यहाँ पर पावर जो है three, that means cubic equation हमारे पास आ रही है। तो क्यूबिक में हमें पहले एक फैक्टर ढूंढना पड़ेगा, फिर जो उससे डिवाइड करके क्वाड्रेटिक इक्वेशन आती है उसको हम प्रीवियस सम वाले मेथड से उसको ब्रेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, इसमें वैसे तो हमें क्या करना होता है हिट एंड ट्रायल मेथड कि वन वैल्यू रख के देखो जीरो बन रहा है या नहीं, माइनस वन रख के देखो जीरो बन रहा है नहीं, इस तरह से। लेकिन कुछ सम ऐसे आएंगे जिसको हम एक और शॉर्ट मेथड से कर पाएंगे बेटे, वो क्या होंगे, उसमें आपको एक चीज नोट करनी है, फर्स्ट टू में से अगर कॉमन निकालें तो क्या वो इसके सेम बच रहा है, बिल्कुल। तो फर्स्ट वाले में ये मेथड आप अप्लाई कर सकते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ, शॉर्ट मेथड। वो क्या होता है बेटे, देखो यहाँ पे x है और टू एक्स स्क्वायर है, अगर मैं यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन लेता हूँ तो ये बचेगा x माइनस टू, जो कि इसके साथ सेम रहेगा। तो फर्स्ट वाला सम मैं इस मेथड से आपको करवाऊंगा, ध्यान से देखना बेटे सभी ने। X cube minus two x square minus x plus two. अब इसमें और लास्ट क्वेश्चन में ये मेथड आप अप्लाई कर पाएंगे जो मैं बताऊंगा, इनमें नहीं, क्योंकि फर्स्ट टू में से अगर आप कुछ कॉमन निकालोगे तो वो सेम नहीं बनेगा इसके साथ। तो यहां से आप देखें फर्स्ट टू में से कॉमन आएगा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर यहां से बचेगा एक्स माइनस, यहां से एक्स स्क्वायर जा चुका है तो टू। अब यहां से मैंने बताया था आपको अगर कुछ भी कॉमन ना हो तो एक तो ये साइन माइनस और एक वन, अब माइनस वन कॉमन आएगा, अंदर वाला साइन चेंज होगा एक्स माइनस टू। अब ब्रैकेट सेम आ रही है इसीलिए मैंने ये मेथड यहाँ पे अप्लाई किया, अदरवाइज ये अप्लाई नहीं होना था। तो आपने क्या लिखना है, x minus two यहाँ से एक्स स्क्वायर, यहाँ से माइनस वन। अब ये फैक्टर तो अलग हो चुका है, ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो बच गई है, इसको बेटे आपने कैसे ब्रेक करना है। अब ये है एक्स स्क्वायर, इसको हम लिख सकते हैं वन स्क्वायर, लिख सकते हैं ना वन स्क्वायर, क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। अब आपको एक फॉर्मूला करवाया गया होगा A square minus B square, उसको हम कैसे लिख सकते हैं, अगर इस तरह की फॉर्म में है, एक बार दोनों को प्लस में ए प्लस बी, एक बार दोनों को माइनस में, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो इसको हम इस वे में ब्रेक करेंगे, एक्स माइनस टू, यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट है एक्स, सेकंड है वन, तो एक बार दोनों को प्लस में और एक बार दोनों को माइनस में, ठीक है। तो ये आपके फाइनल फैक्टर्स बनेंगे x minus two, x plus one और एक्स माइनस वन, ठीक है। नेक्स्ट जो स्टेटमेंट है उसमें आप ये मेथड नहीं अप्लाई कर सकते, उसमें हमें पहले hit and trial method use करना है। यहाँ पर हम जो है वो फर्स्ट वाला मेथड नहीं यूज कर पाएंगे, तो यहाँ हम करते हैं सेकेंड मेथड। तो इसमें क्या होगा, आपको पहले देखना है प्लस वन माइनस वन रखे, इसको बोलते हैं hit and trial method, hit and trial method. लगभग सभी क्वेश्चंस में माइनस वन या प्लस वन आपको इसका फैक्टर मिलेगा ही मिलेगा। तो पहले हम फाइंड आउट करते हैं पी ऑफ माइनस वन, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में पी ऑफ माइनस वन, यहाँ रखेंगे हम minus one cube minus three into minus one square minus one square minus nine into minus one minus five, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, माइनस वन क्यूब है तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस थ्री, और ये देखो स्क्वायर है तो यहाँ माइनस खत्म हो जाएगा, तो ये रहेगा माइनस थ्री, यहाँ माइनस और माइनस प्लस नाइन, और यहाँ पर माइनस फाइव। अब माइनस वाले नंबर्स कौन कौन से हो गए बेटे, minus five, minus three, minus eight, minus one, minus nine और प्लस नाइन, तो ये जीरो आ रहा है। तो दैट मीन्स माइनस वन जो है इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम लिखेंगे x is equal to minus one, तो यहां से x की वैल्यू क्या, फैक्टर क्या बन जाएगा, इसको अगर इधर शिफ्ट करते हैं तो x plus one is equal to zero. तो x प्लस वन जो है इसका एक फैक्टर है, तो हम क्या करेंगे बेटे, हम x प्लस वन से इसको डिवाइड करेंगे और जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बचेगी वहां से दो फैक्टर और निकालेंगे। तो हम डिवाइड करते हैं, पहले डिवाइड है इस तरह से करना है आपने, x cube minus three x square minus nine x minus five. अब हमें डिवाइड किससे करना है, x प्लस वन से। तो x प्लस वन से करना है तो फर्स्ट नंबर को हमें सेम करना है बेटे, फर्स्ट नंबर को सेम करेंगे तो x है, यहाँ x क्यूब है, तो एक तो हमें लेना पड़ेगा x स्क्वायर, तो x स्क्वायर को x से मल्टीप्लाई करेंगे x क्यूब, फिर प्लस वन से करेंगे प्लस वन एक्स स्क्वायर, तो यहाँ माइनस वन माइनस कैंसिल हो जाएगा, माइनस थ्री, अब ये माइनस का हो गया बेटे, तो minus three minus one minus four x square, यहां से सारा आपने नीचे उतार देना है, minus nine x minus five. अब देखिए माइनस फोर एक्स स्क्वायर बनाना है, यहाँ पे ओनली एक्स है तो आपको लेना पड़ेगा माइनस और फोर और एक्स।
माइनस फोर एक्स को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर, फिर माइनस फोर एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर एक्स, साइन फिर से चेंज, प्लस प्लस, ये cancel, minus nine plus four, तो यहाँ बचेगा minus five x, minus five ऊपर से आ गया। अब यहाँ क्या बनाना है हमें बेटे, माइनस फाइव, माइनस फाइव को एक्स से करेंगे minus five x minus five, sign change plus plus, पूरा cancel, zero remainder, that means पूरा पूरा ये डिवाइड होके आ रहा है x square minus four x minus five. अब इसके हमें दो फैक्टर बनाने हैं बेटे, तो दो फैक्टर कौन कौन से बनेंगे, x square minus four x minus five. अब इसको देखो यहाँ पे इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव के ऐसे फैक्टर चाहिए कि प्लस माइनस करने से फोर बने, तो वो कौन सा आएगा, फाइव और वन। तो हम इसको ब्रेक करते हैं, x square minus five x plus one x minus five. अब देखो minus five plus one minus four बचेगा और minus five minus plus one की मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव बचेगा। फर्स्ट टू में से कॉमन निकालते हैं एक्स, तो यहाँ से एक्स माइनस फाइव, ठीक है, यहाँ से प्लस वन कॉमन आएगा तो फिर से एक्स माइनस फाइव। अब एक्स माइनस फाइव को आप कॉमन ले लो बेटे, तो यहाँ से बच जाएगा एक्स, यहाँ से प्लस वन, तो बाकी दो फैक्टर ये आ गए, एक फैक्टर ये आ गया। तो आप बेटे लास्ट आंसर क्या देंगे, फाइनल आंसर आपका x plus one, x minus five और एक्स प्लस वन, ये तीन फैक्टर जो हैं आपके इस क्वेश्चन के लिए बनेंगे बेटे, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं आप थर्ड पार्ट। थर्ड में भी सेम यही लॉजिक हम इस्तेमाल करेंगे बेटा। थर्ड वाले में प्लस वन माइनस वन रख के देखेंगे, अगर जो सेटिस्फाई करेगा तो वो इसका फैक्टर हो जाएगा। तो थर्ड पार्ट के लिए हम पहले माइनस वन रख के देखते हैं। थर्ड पार्ट के लिए पी ऑफ माइनस वन तो कितना बनेगा, अब देखो एक्स क्यूब है तो यहाँ लिखेंगे हम minus one cube plus thirteen into minus one square plus thirty two into minus one plus twenty. अब यहाँ से माइनस वन क्यूब आएगा तो आप लिखेंगे माइनस वन, क्योंकि पावर ओड है तो माइनस रहेगा। यहाँ पे पावर इवन है तो माइनस खत्म हो जाएगा, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। यहाँ माइनस है तो ये ऐड हो जाएगा, minus plus minus thirty two, add नहीं होएगा बेटे, मल्टीप्लाई करनी है सॉरी। तो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी। अब इनको सॉल्व करते हैं, minus one minus thirty two, तो ये हो जाएगा आपका minus thirty three, plus thirteen plus twenty plus thirty three, तो कितना आ रहा है is equal to zero. That means minus one इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम लिखेंगे x is equal to है माइनस वन और यहाँ से आ गया x माइनस वन को इधर लेके आएंगे प्लस वन, और इधर कुछ नहीं है तो जीरो। तो x प्लस वन आपका इस इक्वेशन का फैक्टर है। तो हम इसको फिर से लॉन्ग डिवीजन से क्वाड्रेटिक में बदलेंगे। तो x प्लस वन से हमें डिवाइड करना है, किसको डिवाइड करना है, इस स्टेटमेंट को, x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty को। अब फर्स्ट को सेम करेंगे तो यहाँ आएगा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर को एक्स से करेंगे तो कितना बन जाएगा एक्स क्यूब, यहाँ से प्लस एक्स स्क्वायर को वन से करेंगे तो one x square, sign change, तो यहाँ से बचेगा आपका x cube cancel, thirteen minus one तो हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ऊपर से एज इट इज उतारो plus thirty two x plus twenty. अब ट्वेल्व एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे ओनली एक्स है तो आप लेंगे plus twelve x, twelve x को एक्स से करेंगे twelve x square, twelve x को वन से करेंगे तो कितना बनेगा प्लस ट्वेल्व एक्स, कैंसिल करते हैं माइनस माइनस, ये कैंसिल, थर्टी टू में से ट्वेल्व माइनस करते हैं ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी। अब ट्वेंटी करना है हमें, यहाँ एक्स है तो प्लस ट्वेंटी, यहाँ जाएगा twenty x plus twenty, cancel कर देते हैं माइनस माइनस, ऑल कैंसिल जीरो। तो ये बच्चे, अ, जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपकी आई है इसके हम फैक्टर बनाएंगे अब x square plus twelve x plus twenty के। तो यहाँ से ट्वेल्व को ब्रेक करना है, ट्वेंटी आ जाए, तो आप देखें कौन कौन से इसके फैक्टर बनेंगे, टेन और टू, टेन और टू ट्वेल्व होता है और टेन टू ज़ा ट्वेंटी भी होता है, है ना। तो यहाँ से हम लिखेंगे x square plus ten x plus two x plus twenty. First two में से कॉमन निकालते हैं एक्स, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स प्लस टेन और प्लस यहाँ से टू कॉमन आएगा तो एक्स प्लस टेन। अब आप देखें x plus ten bracket same है तो एक्स प्लस टेन, यहाँ से आ जाएगा एक्स, यहाँ से प्लस टू। अब ये बाकी दो फैक्टर आ गए और एक फैक्टर था आपका एक्स प्लस वन, तो फैक्टर हमारे को हो गए और आंसर क्या बनेगा x plus one, x plus two और एक्स प्लस टेन। ये हमारा फाइनल आंसर इस क्वेश्चन का बनेगा। ठीक है, इसके बाद हमारा है लास्ट पार्ट। लास्ट में बेटे वही फर्स्ट वाला मेथड मैं आपको करके दिखाऊंगा, क्योंकि इन दोनों में से अगर वाई स्क्वायर को कॉमन निकालते तो सेम स्टेटमेंट बचती है यहाँ वाली। तो इसको हम करते हैं फर्स्ट वाले शॉर्ट मेथड से। तो हम जो है अब लास्ट क्वेश्चन पे हैं हमारे फोर्थ पार्ट पे। फोर्थ में है बेटे देखो two y cube plus y square minus two y minus one. First two में से कॉमन निकालते हैं बेटे, देखो वाई स्क्वायर को अगर आप कॉमन निकालते हो तो वाई स्क्वायर यहाँ से बचेगा टू, यहाँ से वाई, प्लस वन। यहाँ से देखो कुछ भी कॉमन नहीं हो तो वन तो कॉमन होता ही है, और ये जो साइन यहाँ पे है माइनस वन, तो यहाँ से टू वाई, मैंने बोला था माइनस कॉमन आता है तो साइन चेंज, तो प्लस वन। अब ब्रैकेट को बाहर निकालते हैं, टू वाई प्लस वन, यहाँ से क्या बचेगा वाई स्क्वायर, यहाँ से माइनस वन, फिर से हम वन को क्या लिख सकते हैं वन स्क्वायर, तो A square minus B square वाला फॉर्मूला फिर से एक बार दोनों प्लस में एक बार दोनों माइनस में, तो टू वाई प्लस वन, यहाँ से एक बार दोनों को प्लस में लिखेंगे वाई प्लस वन और वाई माइनस वन, तो इस तरह से आपका ये सम जो है वो कंप्लीट होगा, ये आपका आंसर बनेगा। तो ऑल माय डियर स्टूडेंट्स आपकी एक्सरसाइज होती है कंप्लीट। तो फैक्टराइजेशन के साथ ये फिफ्थ क्वेश्चन था। और भी नए नए वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे और देखते रहिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। हक दे मारता है।